हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है एक नए टॉपिक के साथ। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है steel बार, और आज हम steel की steel बार्स के बारे में पढ़ेंगे, Reinforcement Steel के बारे में पढ़ेंगे एज पर IS code जो हमारा I S उन्नीस सत्रह सौ छियासी है उसके अकॉर्डिंग जो हमारी डिटेल्स होती हैं steel की, क्या होता है, वो क्यों यूज होता है और उसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या होती हैं, और हम साइट पर steel के टेस्ट कौन से करते हैं, फिजिकल टेस्ट, तो ये सब आज हम पढ़ेंगे आपने आज के लेसन में। दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और अपने जानने वालों को भी बताएं। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज का ये टॉपिक हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक पूरा देखें, कुछ भी चीज़ मिस ना करें, और हो सके तो आप इसके नोट्स भी बनाएं जो कि आपके काम आए आगे चल के। तो दोस्तों आज हम शुरुआत करते हैं अपने टॉपिक की। तो rebar oblique reinforcing steel oblique reinforcement steel, ये हम हमारी एक ही चीज़ें होती हैं। आ, ये क्या होता है basically, it's a steel bar और a steel wire used as a tension device in reinforcement concrete. ये हमारा टेंशन डिवाइस की तरह काम करता है। steel जो होता है, हमारा रिइंफोर्समेंट जो होता है, steel डिवाइस की तरह काम करता है हमारे रिइंफोर्समेंट कंक्रीट के अंदर। दोस्तों ये हमारे स्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करता है, हमारे एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। और मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि जो हमारी कंक्रीट होती है, आरएमसी होती है, आरएमसी हमारी कंप्रेशन के, जहां कंप्रेशन होता है वहां स्ट्रांगली काम करती है। जैसे मैंने मेंशन किया हुआ है, concrete is stronger, strong under compression but has weak in tensile strength. दोस्तों कंक्रीट की टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होती है। यही जो हमारी steel यूज होती है, जो रिइंफोर्समेंट यूज होता है, वो हमारा टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए यूज होता है। जो जैसे कि मैंने ये मेंशन भी किया है, it's, it's use for tensile device, ये हमारा टेंसाइल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए होता है। तो दोस्तों ये जो हमारा एक इसमें सबसे जो मेन है वो है कार्बन कंटेंट। तो जो हमारा I S one seven eight six oblique one nine eight five जो IS code है हमारा, वो बोलता है, इसके क्लॉज नंबर थर्टी टू में मेंशन है कि जो कार्बन परसेंट होना चाहिए हमारी Reinforcement Steel में वो पॉइंट टू फाइव होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। दोस्तों ये कार्बन कंटेंट हमारा कम इसलिए होना चाहिए कि अगर हमारा कार्बन कंटेंट ज्यादा होगा steel में तो उसमें रस्टिंग के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाएंगे और बहुत आसानी से उसमें रस्टिंग हो सकती है दोस्तों। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा, ये हमने रिइंफोर्समेंट के बारे में पढ़ा। इसके बाद हम दोस्तों आते हैं अपना कि हमारे Grades of Steel क्या होते हैं as per I S one nine one seven eight six oblique दो हजार आठ। दोस्तों ये, ये हमारा रिवाइज्ड IS code है, क्योंकि इससे पहला वाला जो था वो था हमारा one seven eight six one nine eight five, लेकिन ये उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छियासी ऑब्लिक दो हजार आठ का है, ये हमारा रिवाइज्ड है। ठीक है दोस्तों, तो हम, हम इसमें पढ़ते हैं कि एज पर IS 1786 इसमें हमारे Grades of Steel कौन से होते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे Grades of Steel होते हैं Fe515, Fe 415 D, Fe500, Fe 500 D, Fe 550, Fe 550 D and Fe 600। इसमें डी जो होता है वो है ना minimum point two percent of proof stress होता है।
ठीक है दोस्तों, ये आपको IS code, ये हमारा डेटा पूरा हमने IS code से लिया हुआ है। तो आजकल हम ज़्यादातर अपने प्रोजेक्ट्स में fe500 और fe550 यूज़ कर रहे हैं। fe415 हमने यूज़ करना कम कर दिया है, क्योंकि अगर हम एफ इससे जब हम इस पर आए तो हमारा steel की जो कंजप्शन होती है थोड़ी कम होती है। मतलब कि अगर ये हमारा, अगर हम एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में 100 केजी हमें steel लगाना है तो वहाँ हमारा Fe415 अगर 100 केजी होगा तो हमारा fe500 में 80 केजी में ही काम चल जाएगा। तो दैट्स वाई ये हमने fe415 से fe415 को रिप्लेस किया है fe500 से। तो दोस्तों ये इसके मेन रीजंस हैं और आजकल कंपनियां fe550 भी यूज करने लगी हैं। दोस्तों इसके बाद हम आते हैं steel के जो होते हैं बंडल्स क्या होते हैं। तो बंडल्स दोस्तों जहां टू और मोर कॉइल्स, जहां पर दो और दो से ज्यादा नंबर ऑफ लेंथ्स अगर प्रॉपरली बैंड टुगेदर, अगर वो एक साथ बंडल्स की शेप में है तो वो steel के बंडल्स कहे जाते हैं। जैसे कि आप अपनी साइट्स पर देखा हो, जो भी steel हमारे साइट पर आता है वो बंडल्स में ही आता है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम आते हैं Chemical Composition of Steel. तो एज पर IS 1786 2008 इसके अकॉर्डिंग हमारी Chemical Composition क्या होती हैं steel की, और उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होते हैं, उसकी मैक्सिमम परसेंटेज क्या क्या होनी चाहिए उसके लिए। तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि fe500 और fe550 हमारा सबसे ज़्यादा यूज होता है, तो मैं आपको इसी इन्हीं के बता रहा हूँ। बाकी ऊपर जो मैंने बताया fe415, 500, 550 और 600, इसका IS code में मेंशन है, आप उसमें से भी पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको सिर्फ fe500 और fe550 के बारे में बताता हूँ। तो जो नया IS code है उसके अकॉर्डिंग जो हमारा कार्बन कंटेंट है वो point three zero, point three zero percent से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सल्फर हमारा point zero five five and point zero five five दोनों केसेस में सेम रहता है, जैसा कि ऊपर कार्बन कंटेंट था। इसमें फॉस्फोरस हमारा point zero five five percent होना चाहिए, यही fe515 में point zero five zero percent होना चाहिए दोस्तों। ठीक है, इसके बाद है सल्फर एंड फॉस्फोरस, हमारा fe500 के केस में पॉइंट वन जीरो फाइव होना चाहिए, point one zero five percent, and fe550 के केस में ये point one zero zero percent होना चाहिए। तो दोस्तों ये हमारे कुछ Chemical Composition of Steel है, ये बड़ा याद रखने की चीज़ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये इंटरव्यूज वगैरह में पूछा जाता है कि, कि steel के अंदर जो हमारे, अ, के-, Chemical Composition होती हैं तो उसमें क्या-क्या होते हैं और उसकी परसेंटेज क्या-क्या होती है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम आते हैं अपने नॉमिनल साइजेस पर कि जो एज पर IS code हमारे कौन से कौन से steel बार्स और steel वायर्स के साइजेस होते हैं। तो दोस्तों हमारा जो steel है वो चार एम एम, पाँच एम एम, छः एम एम, आठ एम एम, दस एम एम, बारह, सोलह, बीस, पच्चीस, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस और चालीस एम एम तक का होता है एज पर IS code. दोस्तों चार और पाँच एम एम हमारे कहीं भी यूज नहीं होते अब कंस्ट्रक्शन के अंदर। ये जो छह एम एम steel है ये हमारा ब्रिक वर्क में यूज होता है और इसका वहां नाम होता है हुप आयरन, जो हम चार इंची और 115 एम mm का जो ब्रिक वर्क होता है उसके अंदर देते हैं हर तीसरे हर चौथे रद्दे पर। तो ये छः एम हमारा वहाँ यूज होता है। उसके बाद ये जो आठ से लेके चालीस तक है ये हमारा कंस्ट्रक्शन के अंदर यूज होता है। इसके बाद हम आते हैं दोस्तों डेंसिटी of steel. तो डेंसिटी of steel हमारी 78.5 किलो न्यूटन पर क्यूबिक मीटर होती है, जैसे कि यहाँ मेंशन किया है। ये दोस्तों इंटरव्यू वाला क्वेश्चन है, ये आप बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। इसके बाद हम आते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग सर्टिफिकेट्स क्या क्या होते हैं, जो IS code बोलता है कि मैन्युफैक्चर जो जो भी कंपनी जैसे टाटा है, टाटा टिस्कॉन है, जेएसडब्ल्यू है, राठी है, ये भी जितनी भी ऐसी कंपनियां हैं तो उनके मैन्युफैक्चरिंग सर्टिफिकेट्स क्या क्या होने चाहिए इनके पास। तो अगर ये हमारी साइट पर डिलीवरी कर रहे हैं तो, तो पहला होना चाहिए place of manufacturing of the reinforcement steel, उसकी उसके पास सर्टिफिकेट्स में ये प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग की उसकी मैन्युफैक्चरिंग कहाँ हुई है। दूसरा nominal dia of the steel, उसका डाया क्या है steel का। तीसरा उसकी ग्रेड of steel क्या है कि एफ ई पाँच सौ है, एफ ई पाँच सौ पचास है। फिर है उसका rolling marking on the steel, उसकी रोलिंग मार्किंग होनी चाहिए steel के ऊपर। फिर उसका कास्ट नंबर मेंशन होना चाहिए उसकी सर्टिफिकेट्स पर। डेट ऑफ टेस्टिंग, उसकी क्या क्या टेस्ट उसके किए हैं, उनकी क्या क्या डेट्स हैं वो भी हमारे पता होना चाहिए। Mass of the tested lot, जैसे कि मैंने बताया कि उसके अंदर हमने क्या क्या टेस्ट टेस्ट किए हैं तो उसके उसके जो मास हैं वो भी उसकी रिपोर्ट्स वगैरह उसके अंदर मेंशन होनी चाहिए। और individual test report for all properties, जो जो steel के अंदर हम चेक कर सकते हैं प्रॉपर्टीज, उनकी इंडिविजुअल रिपोर्ट्स होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, एक चीज और, जब भी आपकी सेट पर steel आती है उसका बंडल पड़ा होगा तो उसके साथ एक टैग अटैच होता है, उसमें आप हमेशा देखिएगा एक steel का टैग या फिर कागज का टैग उसमें अटैच होता है, तो उसमें उसकी काफी इंफॉर्मेशन लिखी होती है, जैसे कि वो बंडल कितना, उसका वेट कितना है उसमें लिखा होता है प्रॉपर, उसका कास्ट नंबर और लॉट नंबर क्या है वो उसमें लिखा होता है, उसका ग्रेड क्या है कि वो एफ ई पाँच सौ है या चार सौ पंद्रह है या पाँच सौ पचास है। वैसे मैक्सिमम एफ ई पाँच सौ और एफ ई पाँच सौ पचास ही यूज करते हैं। और उसका डाया क्या है ये भी उस जो टैग उसके अंदर अटैच होता है steel बंडल के अंदर, उसमें सब कुछ प्रॉपरली मेंशन्ड लिखा होता है। इसके बाद दोस्तों हम आते हैं अपने जो हमारे साइट पर टेस्ट होते हैं steel के, फिजिकल टेस्ट, क्योंकि केमिकल टेस्ट तो हम साइट पर नहीं कर सकते, हम फिजिकल टेस्ट पे आते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप ये सामने देख पा रहे हैं, हम अब बात करेंगे physical test of steel की। तो पहला है इसमें चेक ऑफ मैन्युफैक्चरिंग सर्टिफिकेट्स, जो मैंने अभी आपको यहाँ बताया कि हमारे क्या क्या मैन्युफैक्चरिंग सर्टिफिकेट्स होते हैं जो हमें चेक करने चाहिए। तो एक तो सारे ये टेस्ट होते हैं steel के, जो उसके जो जो ड्राइवर आता है उसके साथ में चालान और सर्टिफिकेट्स की कॉपी होती है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम आते हैं check of tag with bundle, जो बंडल्स में लगा हुआ टैग आता है, जो मैंने आपको यहां बताया था अभी नीचे कि उसके अंदर क्या क्या होता है, ये सारी चीजें हमने चेक करनी चाहिए, उसमें टैग लगे हुए हैं उसके अंदर। इसके बाद है सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों रोलिंग मार्जिन, कि उसका हमें पर उसका एक मीटर का जो वेट है वो चेक करना होता है और उसमें एज पर IS code कुछ उसके परमिसिबल हमारे प्लस माइनस परसेंटेज के वो होता है कि उसमें कितना कितना प्लस माइनस परसेंटेज तक वेरिएशन चल सकता है। तो दोस्तों एज पर I S सत्रह सौ छियासी दो हज़ार मैं आपको ये डेटा बता रहा हूँ। तो ये दोस्तों ये हमारा जो weight of steel का फॉर्मूला होता है D square divide by one sixty two point one two where D is the dia of steel. ये एक इंटरव्यू में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये और इसको आप ना भूलें कैसे भी। इससे आप किसी भी steel का वेट निकाल सकते हैं। जैसे आठ एम एम मेरा डाया है तो आठ आठ into eight into eight sixty four, sixty four divide by one sixty two point one two जो कि मेरा पॉइंट थ्री नाइन फाइव आता है। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि एज पर IS code जो हमारे जो परसेंटेज हैं कि उसका वेट कितना आता है और मिनिमम और मैक्सिमम तक वो कितना हो सकता है जो एक्सेप्टेबल है साइड पर एज पर IS code, वो मैं बताता हूं आपको। तो दोस्तों जैसे मैंने ये चार्ट बनाया है, ये मेरा साइज है, इसमें इसमें स्टैंडर्ड्स है, मतलब कितना केजी उसका वेट है पर केजी पर, पर एक मीटर का। उसके बाद ये उसमें मिनिमम हम कितना हो उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं, मैक्सिमम ये अंडरवेट है, अंडरवेट कितना हम एक्सेप्ट कर सकते हैं, मैक्सिमम मतलब कितना ओवरवेट हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। और ये मैं आपको परसेंटेज बताऊंगा कि परसेंटेज में कितना वेरिएशन है, ये पूरा चार्ट आपको। ठीक है दोस्तों, तो जैसे मैं आठ जो हमारी कंस्ट्रक्शन यूज होती है मेनली वो steel ये है एट एम एम, दस, बारह, सोलह, बीस एम एम, पच्चीस एम एम, अट्ठाईस एम एम और बत्तीस एम एम। ये हमारी मेजर स्टील्स हैं जो हमारे कंस्ट्रक्शन और बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में रेजिडेंशियल, कमर्शियल, हॉस्पिटल्स वगैरह में यूज होते हैं। और इवनली हम लोग अपने घरों में भी ये बीस पच्चीस तक यूज कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों मैंने इस इस फॉर्मूले जो मैंने ऊपर मेंशन किया हुआ है, इस फॉर्मूले से इन सबका स्टैंडर्ड एक मीटर का वेट निकाला है, जो कि आप देख पा रहे हैं। आठ का मेरा पॉइंट थ्री नाइन फाइव होता है, दस का मेरा पॉइंट सिक्स वन सेवन होता है। इस तरीके से मैंने इन सबका वेट निकाला हुआ है दोस्तों। इसके बाद मैंने निकाला है कि अगर वो अंडर वेट है तो ये मिनिमम वाला है और ओवर वेट है तो मैक्सिमम वाला है। तो इसके क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं जिसके अंदर हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप ये ना याद करके आप परसेंटेज याद कीजिए। परसेंटेज में क्या है कि जो आठ एम एम और दस एम एम का जो मेरा steel है उसमें सेवन परसेंट तक का प्लस माइनस का वेरिएशन रहता है। अगर वो सेवन परसेंट मेरा सेवन परसेंट इसका ये पॉइंट थ्री सिक्स सेवन है माइनस में और प्लस में मेरा ये पॉइंट फोर टू थ्री है, तो अगर आप पॉइंट थ्री नाइन फाइव का सेवन परसेंट करेंगे तो मेरा माइनस करेंगे तो ये आएगा और प्लस करेंगे तो ये आएगा। तो इतना मैं इसको एक्सेप्ट कर सकता हूँ, क्योंकि ये दोस्तों ये आप याद कर नहीं पाएंगे क्योंकि ये रीडिंग्स काफ़ी लेंथी हो जाती हैं याद करने के लिए, और ये स्टैंडर्ड्स आपको याद करनी है क्योंकि इसके लिए फॉर्मूला है मुझे निकालने के लिए। और ये परसेंटेज अगर आप याद रखेंगे तो आप कभी नहीं फंसेंगे इसमें। इसके बाद हम आते हैं बारह से सोलह।
बारह और सोलह की जो मेरी steel यूज होती है उसके अंदर जो परसेंटेज ऑफ वेरिएशन होता है वो पांच परसेंट प्लस माइनस होता है। ठीक है, तो जैसे मेरा point eight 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 ये अगर इसका स्टैंडर्ड आता है तो मैं अंडरवेट इसका पांच परसेंट अगर मैं माइनस करूंगा तो पॉइंट एट फोर फोर आएगा और पांच परसेंट ऐड करूंगा तो पॉइंट नाइन थ्री टू आएगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद ये सेवन परसेंट हो गया आठ और दस के लिए। अब बारह से सोलह के लिए मेरा पांच परसेंट हो गया। अब बीस से बत्तीस के लिए, बीस, पच्चीस, अट्ठाईस, बत्तीस, ये मेरे चार डाई और बचते हैं। इसमें जो मेरा परसेंटेज ऑफ वेरिएशन रहेगा वो प्लस माइनस थ्री परसेंट रहेगा। जैसे कि बीस का जैसे two point four six six मेरा स्टैंडर्ड वेट आता है जो मैंने इस फॉर्मूले से निकाला। इसे निकालने के बाद अगर मैं इसमें थ्री परसेंट ऐड करूंगा इस वेट में तो मेरी ये रिजल्ट निकल के आएगी point three point three point nine four zero. ठीक है दोस्तों, अगर मैं इसमें से माइनस थ्री परसेंट करूंगा जो मेरा अंडर वेट आ रहा है तो मेरी ये फिगर निकल के आएगी। अगर मेरा जो steel का वेट आता है, जो ये मेरा थ्योरेटिकल है और ये मेरे एक्चुअल वेट्स हैं दोस्तों, अगर वो एक्चुअल वेट इन दोनों के बीच में वेरी करता है तो उसको वो एक्सेप्टेबल है, अदरवाइज वो अंडर वेट या ओवर वेट करके हम उसको रिजेक्ट भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अंडरवेट और ओवरवेट में मेन दिक्कत क्या होती है, अगर मेरा सरिया अंडरवेट है तो मेरा स्ट्रक्चर में steel उतना नहीं मिल पाएगा जितना रिक्वायर्ड है, और ओवरवेट है तो मेरा स्ट्रक्चर की कॉस्ट बढ़ जाएगी, कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बढ़ जाएगी और मेरा एक डेड लोड जो होता है स्ट्रक्चर का वो भी बढ़ जाएगा दोस्तों। सेम बत्तीस में, बत्तीस का जो steel होता है उसका six point three one six K G per metre का वेट होता है, और ये प्लस माइनस थ्री परसेंट करूंगा मैं, माइनस की अंडरवेट में ये इतना आएगा, और six point three one six plus three percent करूंगा मैं तो मेरा इतना आ जाएगा ओवरवेट में। तो दोस्तों ये हमारा कुछ फिजिकल टेस्ट होते हैं और रोलिंग मार्जिन का फंडा ये होता है। रोलिंग मार्जिन हमारा क्या होता है बेसिकली, जो मेरा एक्चुअल साइड पर आया है, मैं मैं आपको सामने यहां लिखता हूं, ये आपको ज्यादा इजी रहेगा कि जो मेरा एक्चुअल साइड पर जो steel आया है, एक्चुअल वेट जो आ रहा है माइनस थ्योरेटिकल वेट। तो अगर ये ये हम ऐसे निकालते हैं रोलिंग मार्जिन को कि इसके जो मेरा वेट आ रहा है वो माइनस जो मेरा एक्चुअल आ रहा है, अगर इसके जो भी आ रहा है उसको अगर वो इन पैरामीटर्स में फुलफिल करता है तो वो हमारा पास है, अदरवाइज हम उसको रिजेक्ट कर सकते हैं साइड पर अंडरवेट और ओवरवेट का टैग लगाने के बाद। तो दोस्तों आज का ये टॉपिक था हमारा steel के बारे में, एज पर IS code क्या होता है, टेस्ट क्या होते हैं, नॉमिनल साइजेस क्या होते हैं, chemical composition क्या होती है। तो दोस्तों उम्मीद है मुझे आप आज के इस टॉपिक के बाद आपको काफी सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी steel के बारे में, और हम क्यों यूज करते हैं, क्या क्या रोल्स होते हैं उसके, क्या क्या टेस्ट होते हैं हमारे steel के। दोस्तों आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा ये मुझे डेफिनेटली आप बताइएगा, और कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली मुझे कमेंट कीजिए, और अगर आपको इसके अलावा भी कुछ कंफ्यूजन आपकी रहती है तो आप मुझे वहाँ कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसको आपको वहाँ पर आंसर दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो आज का ये वीडियो हम यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and all the best.